एक घने जंगल में भोला नाम का एक उल्लू रहता था। भोला बहुत ही भोला भाला और मासूम था। उसकी मासूमियत के कारण जंगल के सभी जानवर उसका मजाक उड़ाते थे, लेकिन भोला को इस सब की कोई परवाह नहीं थी। वह हमेशा शांत और सबके प्रति दयालु रहता था। एक दिन जंगल में एक चालाक लोमड़ी आई। उसका नाम चालू लोमड़ी था। चालू लोमड़ी को पता था कि भोला उल्लू बहुत भोला है और आसानी से बेवकूफ बनाया जा सकता है। उसने भोला को धोखा देने की योजना बनाई। चालू लोमड़ी भोला के पास गई और कहा, भोला भाई, तुम जंगल के सबसे समझदार और बुद्धिमान उल्लू हो। तुम्हारा यह पेड़ बहुत सुंदर है, लेकिन क्या तुम जानते हो कि मैं तुम्हें इस जंगल का सबसे बड़ा पेड़ दिला सकती हूँ, जहां से तुम पूरे जंगल पर नजर रख पाओगे। भोला उल्लू उसकी मीठी बातों में आ गया और बिना ज्यादा सोचे समझे बोला, अरे अगर तुम मुझे सबसे बड़ा पेड़ दिला सकती हो तो यह पेड़ तुम्हारा। भोला ने अपना पेड़ चालू लोमड़ी को दे दिया, लेकिन जब भोला उस बड़े पेड़ की तलाश में गया तो उसे ऐसा कोई पेड़ नहीं मिला। तब उसे समझ में आया कि चालू लोमड़ी ने उसे धोखा दिया है। वह उदास होकर वापस लौटा, लेकिन तब तक चालू लोमड़ी ने उसके पेड़ पर कब्जा कर लिया था। भोला बहुत दुखी था। वह पेड़ के नीचे बैठकर रोने लगा। उसकी यह हालत देखकर बाकी जानवर उसके पास आए और उसे सांत्वना दी। तभी एक बुजुर्ग खरगोश ने भोला से कहा, भोला, तुम्हारी मासूमियत अच्छी है, लेकिन कभी-कभी हमें अपनी समझ का भी इस्तेमाल करना चाहिए। सभी लोग अच्छे नहीं होते, चालाकी को पहचानना भी जरूरी है। भोला ने अपनी गलती समझी और न किसी की मीठी बातों में नहीं आएगा। उसने अपने दोस्तों से मदद मांगी और सभी जानवरों ने मिलकर चालू लोमड़ी को भगा दिया और भोला को उसका पेड़ वापस दिला दिया। अत्यधिक भोलेपन से हमें नुकसान हो सकता है, इसलिए हमें समझदारी से काम लेना चाहिए।